नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 1 March की शिफ्ट वन का पेपर, ठीक है। नेक्स्ट मंथ में हम लोग इंटर कर चुके हैं, सैंतीस नंबर का सेट है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। पहला सवाल है सिंप्लीफिकेशन का, तो इसको हमने कैंसिल आउट किया, सबसे पहले सत्ताईस सौ हो गया, ठीक है। अब इसको करेंगे तो ये पाँच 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 दस हो गया और पाँच एक छः हो गया, ठीक है। और इसको करेंगे तो तीन चौकू बारह एक तेरह हो गया, यानी कि एक सौ बत्तीस हो गया। अब इसमें हमने जैसे ही देखा कि यूनिट डिजिट हमारी अलग अलग है, लेकिन कहीं ना कहीं मैच भी कर सकता था, तो हमें क्या करना है, जैसे ही मैंने देखा कि अगर मान लो सारी एट एट लिखी होती तब तो नहीं चेक करते, लेकिन अगर मान लो कुछ डिफरेंस दिखाई दे तुरंत आपको चेक करना है। इसको जोड़ा मैंने तो दो आता, दो माइनस का पाँच करते, बारह से पाँच किया तो सात आता, यूनिट डिजिट से आंसर लगा देना, टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। बारह खिलाड़ियों और उनके कोच की औसत आयु इतने वर्ष है। प्रथम पांच खिलाड़ियों की औसत आयु अट्ठाईस वर्ष है और शेष सात खिलाड़ियों की औसत आयु छब्बीस वर्ष है। कोच की आयु क्या है? सवाल कह रहा है बारह लोगों का एवरेज तेरह लोगों का, कोच भी तो मिल गया, तेरह लोगों का एवरेज ये है, पांच लोगों का एवरेज अट्ठाईस है, सात लोगों का एवरेज कितना है छब्बीस है। अब भाई साहब एक चीज़ मानो, कह रहा था कि इतना एवरेज मानते, अगर मान लो कोच रहता, जो नीचे वाले दोनों हैं हम उनको कर देते इग्नोर थोड़ी देर के लिए, तो कोच भाई साहब कितना लेके आते कि एवरेज बत्तीस बना रहता, बत्तीस लाना ही पड़ता। लेकिन ये भाई साहब कम लेके आ गए, चार कम लेके आए एवरेज में, तो पांच लोगों में कितना कम हो गया, बीस कम हो गया। और इधर भाई साहब देखेंगे ये छः कम लेके आ गए, सात लोगों में कितना कम हो गया, बयालीस कम हो गया, यानी कि कमी कितने की हो रही है, बासठ की। अगर ये बासठ की कमी हो रही तो एवरेज बत्तीस नहीं बन पाएगा, इसकी भरपाई कोच साहब को करनी पड़ेगी, यानी कि आंसर क्या आ गया, नाइन्टी फोर। अगला सवाल क्या बताना था कि डिविजिबल बाई एट, यानी कि आठ से डिविजिबल के लिए हमें ये लास्ट के तीन डिजिट चेक करने हैं। तो सबसे पहले आठ चौक बत्तीस किया तो बचा कितना, फाइव, यानी कि फाइव एन, यानी कि आप देख सकते हैं कि पाँच किस में आता है, आठ सत्ते छप्पन में, आंसर लगा दो। अगला सवाल, यदि गोले की त्रिज्या इतने परसेंट कम कर दी जाए तो गोले का आयतन कितने परसेंट कम होगा? गोले का आयतन होता चार बटे तीन पाई आर क्यूब. अब जो कमी की जा रही ना वो पावर में थ्री, यानी कि तीन बार कमी होगी, सक्सेसिव तीन बार लगेगा। बीस चौकू अस्सी, बीस पंजे सौ लिख सकते हैं, तो पाँच में चार की कमी एक बार हुई तो एक बचा, फिर दूसरी बार भी होगी, फिर तीसरी बार भी होगी। अब इधर टोटल पहले 125 वॉल्यूम था, इधर बचा कितना, एक, कितने की कमी हुई, 124 की, किस पर हुई, 125 पर, गुणे में सौ हो गया, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ हो गया। इधर पाँच दूनी दस कर लो, इधर चार दूनी आठ, क्योंकि हमें एक ही बार गुणा करना पड़ेगा, तो आठ चौक बत्तीस हो गया, बारह अट्ठे छियानवे और तीन निन्यानवे हो गया, यानी कि ninety nine point two percent की कमी होगी। अगला सवाल एक ट्रक ने अपने निर्धारित समय से 30 मिनट पहले चलना शुरू किया, लेकिन इतने किलोमीटर दूर अपने गंतव्य तक समय पर पहुंचने के लिए उसे अपनी सामान्य चाल इतनी धीमी करनी पड़ी। ट्रक की सामान्य चाल क्या होगी? देखो डिस्टेंस बराबर एक फार्मूला होता है एस, एस प्लस माइनस का एस डिफरेंस अपॉन में एस डिफरेंस इनटू में हो गया टाइम में डिफरेंस। यानी कि एस हमारी ओरिजिनल स्पीड है और एस डी का मतलब है जो स्पीड में डिफरेंस हो रहा है और टी डी का मतलब है टाइम में डिफरेंस। तो ये तो 270 दे दिया था, स्पीड हमें पता नहीं। अब यहाँ पर देखो उसने स्पीड क्या कर दी, धीमी कर दी, तो माइनस का लेंगे, अगर बढ़ा देता तो हम प्लस का लेते, तो माइनस का 6 हो गया, अपॉन में भी 6 हो जाएगा। टाइम में डिफरेंस 30 मिनट, मिनट को घंटे में करेंगे क्योंकि स्पीड हमको किलोमीटर प्रति घंटा में दी थी, तो इधर करेंगे तो 30 दूनी 60 हो गया, 6 दूनी 12 हो गया, 0 12 सत्ते चौरासी हो गया, हासिल लगा कितना हो गया 8, 12 दूनी 24 और 8 32, बराबर में यस, यस माइनस का 6 ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, ऑप्शन को लेंगे। सबसे आसान ऑप्शन 50 है, तो 50 और इधर करेंगे 50 से 6 जाएगा तो 44। तो एक चीज़ बताओ, इधर कहीं 11 का मल्टीपल है? नहीं है, तो ये 44 तो आ नहीं सकता। अब इसके बाद आसान 60 था, 60 से 6 का डिफरेंस करेंगे तो 54 आ जाएगा, तो 0 हो गया, 6 चौक 24 हो गया, 6 पंजे 30, 2 32, सेटिस्फाइड हो गया, आंसर लगा देंगे 60। नहीं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करनी पड़ेगी, इससे बढ़िया ऑप्शन चेक कर लेंगे। साधारण ब्याज की योजना में निवेश करने पर एक हजार रुपए की धनराशि इतनी हो जाती है। यदि ब्याज दर और जितने वर्षों के लिए धनराशि का निवेश किया था दोनों समान है तो वार्षिक ब्याज की दर बतानी है। भाई टी बराबर में आर ये बोला था, तो भैया यहाँ से हमने देखा कितनी बढ़ गई, 121, यानी कि 11 का स्क्वायर, आंसर लगा दो। भाई 1000 थी राशि, इधर हो गई 2210, तो ये तो कैंसिल आउट, हमसे बढ़ कितना गया, यानी कि 121 का ब्याज मिला 100 पर रेट और टाइम की जगह भी रेट लिख देंगे क्योंकि बराबर हैं दोनों, अपॉन में 100 बराबर में 121 हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। कह रहा था यदि कुल मोबाइलों के 75% मोबाइल 20% की हानि पर बेचे जाते हैं और शेष मोबाइल 30% के लाभ पर बेचे जाते हैं, कुल हानि हानि परसेंटेज कितना होगा? भाई कुछ कुल मिलाकर वो एवरेज की बात कर रहा और कुछ नहीं। इधर अगर 75% थे तो शेष का मतलब क्या हो गया, 25% हो गया। तो ये 25 और 75 का जो रेशियो करेंगे तो एक और कितना हो जाएगा, 25 तिया 75, तीन का मतलब है 20% की हानि, एक का मतलब है 30% का लाभ, लाभ का मतलब प्लस, इसको गुणा करेंगे 20 तिया 60 माइनस का हो गया, प्लस में करेंगे ये 30 आ गया, बटे में एवरेज के लिए क्या करेंगे 4 से में भाग करना पड़ेगा, बटे में 4 हो गया, तो इधर बच गया माइनस का 30 बटे में 4, चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, चार पंजे बीस, माइनस का आया, माइनस का मतलब क्या है, हानि है, जो हमसे पूछा गया था। ठीक है, अगला सवाल अमित सुमित विनीत मिलकर एक काम को पूरा करते हैं। अमित और सुमित मिलकर 70 परसेंट भाग पूरा करते हैं, सुमित और विनीत मिलकर उस काम का 50 परसेंट भाग पूरा करते हैं। तीनों में से कौन सर्वाधिक कुशल है? देखो अमित और सुमित मिलकर कर रहे हैं 70 परसेंट काम और सुमित और विनीत मिलकर कर रहे हैं 50 परसेंट काम। अब सुमित तो दोनों जगह कॉमन है भाई, किसकी वजह से कौन आया कि जो ज़्यादा काम कर दिया, ज़्यादा काम इसमें तो अमित भाई साहब आए ना, तो तीनों में सर्वाधिक कुशल कौन है? अमित भाई साहब हैं, इनकी वजह से जल्दी काम हो रहा है। सिंप्लीफिकेशन है तो तेईस छक्का एक सौ अड़तीस हो गया है, बचा कितना है ग्यारह बच गया, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह हो गया। यहाँ पर यूनिट डिजिट का काम नहीं करेगा क्योंकि हर जगह सेम हो गया। नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस और तीन उनतालीस हो गया, तीन सत्ते इक्कीस हो गया, छः पाँच ग्यारह हो गया, नौ सात सोलह हो गया और चार हो गया, माइनस का सात, ग्यारह से सात गया चार, पाँच चार, आंसर। अगला सवाल, एम पंद्रह सौ और एन दो हज़ार है तो एम एन से कितने परसेंट कम है? तो हम दोनों का रेशियो बना लें, ये हो गया पाँच चौको बीस, पाँच तीन पंद्रह हो गया। अब भैया देखो कितना कम आया, एक आया किससे, चार से कम। भाई ये एम हो गया हमारे पास, ये एन हो गया, गुणे में सौ कर देंगे यानी कि पच्चीस परसेंट आंसर। अगला सवाल, एक वस्तु 20 परसेंट की छूट पर बेची जाती है, वस्तु के अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा? भाई मार्क प्राइस हमारे पास 100 है, 20 परसेंट की छूट देंगे तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, 80, बीस चौकू अस्सी, बीस पंजे सौ। अगला सवाल कह रहा था दस हजार रुपए तीन वर्षों के लिए 20 परसेंट वार्षिक की दर पर ऋण पर दिए जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा? कह रहा था इस धनराशि पर प्राप्त होने वाला साधारण ब्याज छह हजार होगा, बिल्कुल छह हजार होगा। भाई ये तो सिंपल है बिल्कुल, दस हजार गुणे में तीन गुणे में बीस बटे में सौ हो गया तो दो जीरो चले गए, तीन दूनी छः कर देंगे, छः हजार आ गया, यानी कि फर्स्ट तो सही हो गया। कह रहा था इस धनराशि पर प्राप्त होने वाला चक्रवृद्धि ब्याज बहत्तर सौ होगा। भाई तीन साल की बात कर रहा है तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, या तो डायरेक्ट कर लो, आसान है। कैसे करेंगे भाई डायरेक्ट? देखो बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे में पाँच, तो एक बटे में पाँच का मतलब पाँच से छः हो गया, तो ये हो गया एक सौ पच्चीस, ये हो गया छः सौ पच्चीस, छः का दो सौ सोलह, ठीक है। यहाँ से ब्याज कितना मिला, छः से पाँच गया एक हो गया, ग्यारह से दो गया नौ हो गया, तेरह सत्ते इक्यानवे आ रहा है, ये सात का मल्टीपल हो रहा नहीं हो रहा, तो केवल एक आंसर, बाकी आसानी से कर लो। एक सौ पच्चीस बराबर में दस हज़ार और हमें निकालना था इक्यानवे बराबर, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ हो गया, पाँच अट्ठे चालीस हो गया, आठ एकम आठ, आठ ने बहत्तर, यानी कि ये आंसर हो जाता, ठीक है। अगला सवाल, एक वस्तु का क्रय मूल्य इतने रुपए है, यदि हानि परसेंटेज 12 परसेंट है तो वस्तु का विक्रय मूल्य कितना होगा? भाई 12 परसेंट है, अगर क्रय मूल्य 100 मान लें, 12 परसेंट की हानि होगी तो 88 बचेगा सेलिंग प्राइस, ये कॉस्ट प्राइस हो गया, यानी कि 100 का मान हमें दे दिया था 4600, हमें निकालना था 88 का मान, 11 का मल्टीपल देखना था तो आठ तीन ग्यारह, आठ आठ सोलह नहीं होगा, चार चार आठ हो जाएगा 11 का मल्टीपल, छः तीन नौ पाँच दो सात नहीं होगा, छः तीन नौ नौ दो ग्यारह नहीं होगा, आंसर आपको लगा देना था।
ठीक है, नहीं करते तो तेईस गुणे में दो करके वहां से कर लेते, बस इसी तरीके से चलना था। अगला सवाल, एक मिश्रण में अम्ल और पानी का अनुपात इतना है, इसमें यदि इसमें 10 लीटर पानी मिलाया जाए तो अम्ल और पानी का अनुपात इतना रेशियो हो जाता है। मिश्रण में अम्ल की मात्रा, भाई मिलाया किसको गया, पानी को, यानी कि अम्ल दोनों जगह सेम होना चाहिए। यहाँ पर चार है, यहाँ पर आठ है, यानी कि पहले वाले में आठ बनाने के लिए दो का गुणा, तो चार दूनी आठ, सात दूनी चौदह हो गया। उधर तो रेशियो सेम रहेगा क्योंकि वहां पर तो कुछ करना नहीं पड़ा। इधर देखा तो कितना बड़ा पानी हमारी वजह से पाँच, क्वेश्चन में दस लीटर बढ़ा। मैं अब कह रहा था मिश्रण में अम्ल की मात्रा यानी कि आठ बराबर निकालना था, सोलह लीटर आंसर। अगला सवाल, पंद्रह लड़कों के एक समूह की औसत आयु चौबीस वर्ष है। तेरह वर्ष की आयु वाला एक लड़का समूह छोड़ देता है, एक नया लड़का समूह में शामिल होता है और उस समूह की औसत आयु एक वर्ष बढ़ जाती है। नए लड़के लड़कों की आयु कितनी होगी? अब एक चीज समझो, जो नया लड़का आया है वो तेरह तो लेके आया होगा, भाई ये तेरह का नुकसान हो रहा था वो तो उसे लेके आना ही पड़ेगा। एवरेज अब सेम हो गया, यानी कि तेरह चला गया तेरह आ गया, तो एवरेज हमारे हिसाब से चौबीस ही रहता। लेकिन क्या हुआ, वो एक वर्ष बढ़ गई। जब एक वर्ष वो बढ़ी है तो कितने लोगों में, पंद्रह लोगों में बढ़ी है। भाई टोटल एक चला गया एक आ गया, पंद्रह ही तो बचे हैं। एक बड़ा है, एक बड़ा कितने लोगों में, पंद्रह में, यानी कि टोटल पंद्रह की वृद्धि हो गई। तो वो लड़का इतना ही तो लेके आया, खत्म। अगला सवाल, उस त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात कीजिए जहां ऊंचाई के संगत आधार ऊंचाई का आधा है। यानी कि कहने का मतलब अगर ऊंचाई दो है तो आधार उसका कितना है, एक है। तो यही तो हमें दिया गया था, एक बटे में दो, वन इंटू में टू इंटू में एक्स स्क्वायर, क्योंकि ये हमको एक्स एक्स मानने पड़ेंगे तभी कैलकुलेशन हमारी बनेगी। तो दो से दो कैंसिल आउट, एक्स बराबर क्या आ गया, बारह आ गया। हमसे क्या पूछा गया था, हाइट, तो दो गुणे में बारह यानी कि चौबीस आंसर। अगला सवाल दे रहा था टी यू बी का रेशियो, बाकी ये दिया गया था। देखो सबसे पहले टी और यू का अगर हम देखें तो रेशियो हमारा दस अनुपात में तीन आ रहा है। तो दस अनुपात में तीन देखो यहाँ पर बन रहा है, ये तो नहीं बनेगा, इधर भी नहीं बनेगा। और यू बी का अगर हम अनुपात देखें, यू और बी का सात अनुपात में पाँच, तो यही तो बनेगा, तीन सत्ते इक्कीस हो गया, तीन पंजे पंद्रह, आंसर लगा दो। अगला सवाल, एक्स और वाई साथ मिलकर काम को 20 दिनों में, वाई अकेले 25 में, एक्स उसको अकेले कितने दिनों में करेगा, 20 गुणे में 25 और इधर कर देंगे 25 माइनस का 20। ये बहुत बार बता चुके हैं, अब इस पर डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। आंसर आ जाएगा हमारे पास 100। अगला सवाल, तैंतीस परसेंट की छूट के बाद एक वस्तु इतने में बेची जाती है, वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा? भाई सौ रुपये रहा होगा, तैंतीस की छूट दे दी तो सड़सठ बचा, इसी सड़सठ का मान टू फाइव फोर सिक्स हो गया। हमें सौ बराबर निकालना था, यानी कि two five four six upon में सिक्सटी सेवन इंटू में सौ हो गया। अब सात में गुणा करो, सात में पाँच का गुणा किया, पहले ऑप्शन का यूनिट डिजिट लिया है पाँच, हमें यूनिट डिजिट तो छः चाहिए थी। सात का छः में गुणा किया तो सात छक्का बयालीस, ये भी नहीं बनेगा। सात का चार में किया तो सात चौक अट्ठाईस, ये भी नहीं बना। सात का आठ में किया, सात अट्ठे छप्पन, ये बन गया। आंसर लगा दो। अगला सवाल, सिंप्लीफिकेशन है, सबसे पहले ऑफ सॉल्व करेंगे तो चालीस दूनी अस्सी हो गया, माइनस में इधर किया हमने तो चवालीस और दो छियालीस हो गया, यानी कि डिफरेंस करेंगे तो ये पाँच हो गया और माइनस का आएगा तो प्लस हो जाएगा, यानी कि 130 आंसर हो गया। ठीक है, तो ये एक मार्च की हमारी शिफ्ट वन थी, हम लोगों ने 20 क्वेश्चन कम टाइम में समाप्त कर लिए। कोई सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।